क्या आप वेट लॉस कर रहे हैं या डायबिटिक पेशेंट्स हैं? तो ये वीडियो आपके लिए है। तो सोचा क्यों ना इस दिवाली हेल्दी मिठाई बनाई जाए, जिसे हम बिना घी, बिना चीनी, बिना गुड़ की शक्कर, बिना तगार के बनाएंगे। ये मेरी तरफ से उन लोगों के लिए ट्रीट होगी जो फेस्टिवल टाइम में भी हेल्थ कॉन्शियस होते हैं। तो अब की बार इस फेस्टिवल टाइम पर हेल्थ में भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना पड़ेगा और मिठाई भी खा सकते हो। Hello friends, welcome back to my channel Vanita's kitchen. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक healthy laddu की रेसिपी, जिसे आपने एक laddu डेली खा लिया तो आपको काफ़ी सारी बीमारियों से राहत मिल सकती है। तो आज की वीडियो में स्वाद और सेहत दोनों का संगम होगा। अगर आप मेरी वीडियो पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए देर ना करते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। healthy laddu बनाने के लिए दो कप रागी का आटा लिया है। ये होममेड आटा है। रागी का आटा कैसे बनाया जाता है इसकी रेसिपी मैं पहले अपलोड कर चुकी हूँ, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। गैस ऑन करेंगे, उसके ऊपर कढ़ाई रखेंगे और रागी को उसमें डालकर भूनेंगे। इसे लगातार चलाते हुए लो फ्लेम पर भूनना है। इसे भूनने में कम से कम छः से सात मिनट लग जाते हैं। या इसे जब तक भूनेंगे जब तक कि इसमें एक बढ़िया सी अरोमा ना आने लगे। इसे भूनते हुए छः मिनट हो चुके हैं और इसमें एक बढ़िया सी अरोमा आने लगी है। बस इसी स्टेज पर गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और रागी को ठंडा होने के लिए साइड में रखेंगे। इसे लार्ज बाउल में ट्रांसफ़र कर देंगे और इसे साइड में रखेंगे ठंडा होने के लिए। और अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। एक कप बादाम लेंगे और इसे हम रफली चॉप कर लेंगे। हमें इसे ड्राई रोस्ट करना है और उसके बाद हम इसे ग्राइंडर में डालकर पीसेंगे। आप देख सकते हैं बादाम को रफली चॉप कर लिया है। गैस ऑन करेंगे, उसके ऊपर कढ़ाई रखेंगे और इसमें बादाम को डालकर ड्राई रोस्ट करेंगे। इसे लगातार चलाते हुए लो टू मीडियम फ्लेम पर रोस्ट करेंगे। ये हल्का सा ब्राउन होने लगेगा और इसमें चटचट की आवाज़ आने लगती है। इसे रोस्ट ऑन करने में चार से पाँच मिनट का टाइम लगता है। ये देखिए रोस्ट हो चुके हैं। बस इसी स्टेज पर गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे प्लेट में निकाल कर ठंडा करेंगे। और जब ठंडा हो जाएगा तो एक ग्राइंडिंग जार लेंगे और ग्राइंडिंग जार में इसे डाल देंगे। बादाम को हम ग्राइंड करेंगे बिल्कुल क्रीमी टेक्सचर आने तक। बादाम ग्राइंड करते वक्त इस बात का ध्यान रखना है, हमें स्टार्टिंग में पल्सेस पे चलाना है। इसे अभी ग्राइंड किया है, थोड़ा सा दरदरा है। इसे स्पून से थोड़ा चला लेंगे, उसके बाद फिर दोबारा ग्राइंड करेंगे ताकि इसका क्रीमी टेक्सचर आ जाए।
आप देख सकते हैं बादाम को ग्राइंड कर लिया है, इसका क्रीमी टेक्सचर आ गया है। ladoo में मिठास लाने के लिए मैं यहाँ पर खजूर का यूज़ करूँगी। यहाँ पर मैंने एक कप खजूर लिए हैं। इसमें से इसके बीज निकाल लेंगे। मैं इन लड्डुओं में मीठा थोड़ा कम रखूँगी, तो इसीलिए मैं यहाँ पर एक कप खजूर ले रही हूँ। अगर आप नॉर्मल मीठा खाना पसंद करते हैं तो आप यहाँ पर डेढ़ कप खजूर ले सकते हैं। आप देख सकते हैं खजूर में से बीज अलग कर लिए हैं। हमने जो रोस्टेड बादाम को ग्राइंड किया था, इसके अंदर खजूर को डालकर ग्राइंड करेंगे। जब हम इसे ग्राइंड करें तो इसे पल्सेस पे ग्राइंड करें। ये देखिए हमने इसे ग्राइंड कर लिया है। इसी बीच रागी का आटा ठंडा हो चुका है। अब हम बादाम और खजूर का मिश्रण इसमें डाल देंगे। इन ladoo को थोड़ा सा और हेल्दी बनाने के लिए मैं यहाँ पर तीन बड़े चम्मच इम्यूनिटी बूस्टर पाउडर डालूंगी। इम्यूनिटी बूस्टर पाउडर कैसे बनाया जाता है इसकी रेसिपी मैं पहले ही अपलोड कर चुकी हूँ, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। आधा छोटी चम्मच इलायची पाउडर डालेंगे। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिलाएंगे। इसे हाथ की सहायता से अच्छे से मिलाएंगे। इसे जब तक मिलाएंगे जब तक कि ये सारे चीज़ें अच्छे से ना मिल जाएं। इसे जैसे जैसे मिलाते जाएंगे वैसे वैसे ये बाइंडिंग कंसिस्टेंसी में आ जाएगा। आप देख सकते हैं इसे अच्छे से मिला लिया है और इसकी कंसिस्टेंसी मैं दिखाती हूँ आपको। तो हमारा मिश्रण ladoo बनाने के लिए तैयार है। हथेली पे थोड़ा सा घी लगाएंगे, जिससे कि जब हम ladoo बनाएं तो मिश्रण हथेली पर चिपके ना और ladoo की परफेक्ट शेप आए। मिश्रण का थोड़ा सा पोर्शन लेंगे और इसे इस तरीके से दबाते हुए एक गोल शेप देंगे। लड्डुओं का साइज़ आप अपने अकॉर्डिंगली छोटा या बड़ा कर सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही कम चीज़ों से हेल्दी रागी के ladoo बनकर तैयार हैं। बस इसी प्रोसेस से सारे ladoo बना लेंगे। आई होप आपको हेल्दी रागी के ladoo की रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद आई है तो अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिए। वीडियो को एंड तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे ही नई नई और इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ देखने के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहें। आज के लिए बस इतना ही। तब तक खुश रहिए, हेल्दी रहिए।